हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Infinix Smart 8 Plus phone में आप लोग notification tone को kaise change कर सकते हो। अगर आपके पास एक Infinix Smart 8 Plus phone है और इस फ़ोन में जो है आपको notification tone को change करना है, आपके फ़ोन में मैसेजेस वगैरह कुछ भी नोटिफिकेशन आने पे जो आपके फ़ोन में एक साउंड आ रहा है गाइस, अगर आपको वो टोन पसंद नहीं आ रहा, आपको जो है दूसरा notification tone change करके लगाना है, तो कैसे आप लोग notification tone को change कर सकते हो गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। notification tone को change करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस साउंड एंड वाइब्रेशन का। तो इस साउंड एंड वाइब्रेशन के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा, थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करते ही notification sound का। तो इस notification sound के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही यहाँ पर आपको बहुत सारे नोटिफिकेशन टोन देखने को मिलेंगे। तो जो भी टोन आपको पसंद आ रहा है सुन लीजिए पहले। सुनने के बाद जो पसंद आ रहा है उस पर सिलेक्ट करेंगे, क्लिक करेंगे और बैक कर देंगे। ऐसा करते ही आपका notification tone change हो जाएगा। उसके बाद अगर आपने notification tone को डाउनलोड किया है, फाइल मैनेजर पे हो, तो यहाँ पर एक ऐड नोटिफिकेशन का ऑप्शन होगा, इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते फाइल में जो भी notification tone है वो शो हो जाएगा, उसको आपको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करते ही वो notification tone यहाँ पर आ जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे और बैक कर देंगे। ऐसा करते ही आपका notification tone change होगा। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Infinix Smart 8 Plus phone में notification tone को change कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।